हाय दोस्तों, आइए आज हम लोग अपना पोकलेन मशीन का Hydraulic किट को पूरा चेंज करते हैं, जो कंपनी तो मात्र 500 घंटे पे चेंज करने के लिए बोलती है। और हम लोग ये इसका रिटर्निंग टाकी को ओपन कर रहे हैं। ये हम लोग का फिल्टर रहा, रिटर्निंग फिल्टर यानी Hydraulic का रिटर्निंग टाकी का फिल्टर। इसको कोई कोई भाई सेक्शन फिल्टर भी बोलते हैं। इसको ओपन कर चुके हैं। इसका स्प्रिंग वगैरह जिसमें जो ढक्कन लगे लगा है, इसके अंदर भी थोड़ा Hydraulic ऑयल था। इसको आसानी से यहाँ पे ऐसा करके पलटी मारे ताकि वो निकल जाए। निकलने के बाद इसको बाहर करके ऐसा रखें और इसके अंदर जो फिल्टर लगा हुआ है उसके बाद हम लोग इसका न्यू फिल्टर को ओपन करके बाहर रख रहे हैं ताकि ये नया वाला हम लोग का Hydraulic Hydraulic filter रहा रिटर्निंग टाकी का। और ये हम लोग इसको रखने के बाद पुराना वाला फिल्टर को टाकी से निकाल रहे हैं। इस पे जितना भी Hydraulic ऑयल लगा हुआ है वो धीरे से टेढ़ा करने के बाद धीरे धीरे करके जो जब अच्छी तरह से बाहर निकल जाता है उसके बाद ये हम लोग इसको बाहर फेंकेंगे। और ये होने के बाद थोड़ा रिटर्न कर देते हैं क्योंकि इसके अंदर थोड़ा उठा हुआ रहता है, उसी वजह से पलटी मारे ताकि इसमें जितना भी बचा हुचा Hydraulic हो आसानी से नीचे चला जाए। और ये हम लोग का न्यू वाला फिल्टर रहा जो कि इसके अंदर टाकी के अंदर डाल रहे हैं। ये किसी तरह दोनों साइड से आप डाल सकते हैं। ये हम लोग का खांचा में बैठा नहीं, इसी वजह से हम हाथ ऐसा डालने के बाद आसानी से इसको बैठाना पड़ता है। ये हम लोग का परफेक्ट रूप से टाकी के अंदर बैठ चुका है अपना ये फिल्टर। और इसके बाद इसका जो जिस तरह से हम लोग निकाले हुए थे इसका ऊपर का ढक्कन के जैसा, उसके बाद स्प्रिंग भी डालते हैं। स्प्रिंग डालने के बाद फिर हम लोग इसको अच्छी तरह से जो एयर निकालने वाला रहता है उसका भी ब्रीदर फिल्टर लगा रहता है, उस पे जो ब्रीदर फिल्टर अभी फिलहाल में हम लोग के पास आया हुआ नहीं है, आगे और फिल्टर हम लोग का Hydraulic का आया हुआ है, उसको चेंज करते हुए आपको इस वीडियो में दिखाते हैं कि आप इस तरह से अपने excavator machine को या पोकलेन मशीन को आप Hydraulic किट का सर्विसिंग कर सकते हैं, जिसमें से खाली माइन टाकी के लिए आप स्टैंडर्ड फिल्टर को चेंज मात्र अपना Hydraulic के समय आने की बक, आनी बकेट चला तो 2000 और ब्रेकर चला एक तो 1000 में आपको Hydraulic चेंज करना के रहता है, यानी जितना समय में आपको चल जाए साल डेढ़ साल के अंदर। उसके बाद सेठ लोग तो यहाँ इस, इस Hydraulic को लगभग 3000 घंटे पे चेंज करते हैं, जो दोनों बकेट ब्रेकर मिला के वो <coughs> हैं। ये हम लोग का ये रिटर्निंग टाकी का लगभग काम हो चुका है और ये हम लोग नट को टाइट कर रहे हैं। ये हमारे सेट के दिया हुआ लॉक रहा जो ताला के सिस्टम से दिया हुआ है, लेकिन ये इतना परफेक्ट रूप से नहीं है क्योंकि ये ऐसा नीचे से तो ऊपर लॉक दिया हुआ, नीचे में छोटा ही लॉक पहले के जैसा ही है, वो कुछ भी हो सकता है। ये हम लोग का टोटल Hydraulic का किट रहा जो कि यहाँ पे एक यहाँ पे एक pilot filter और जो मैं हरा हाथ में खुल रहा है वो आगो आगे आपको दिख, देखने को मिलेगा, जो कि अपना पंप के ऊपर लगा हुआ रहता है। आप उस पर देखने के बाद आप इस फिल्टर का नाम भी आप कमेंट कर सकते हैं, क्योंकि लगभग आपको किट का मालूम के लगभग नाम तो हमने बता चुके हैं। ये हमारे pilot filter जो है उसमें एक छोटा सा प्लास्टिक का पुड़िया निकला हुआ है, जो कि एक बड़े बड़े लोखंड के वस्तु में दिया जाता है। ये फिर हम लोग हमारे हाथ में फिल्टर पाना रहा और ये फिल्टर को हमने ओपन कर रहे हैं, जो कि डीजल फिल्टर के ऊपर जस्ट लगा हुआ है। ये कौन सा फिल्टर है अगर आपको मालूम है तो कमेंट करें, नहीं तो फिर हम आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे कि ये कौन सा फिल्टर है। इसीलिए हम लोग इसको धीरे से खोलने के बाद हमारे ये न्यू वाला फिल्टर लग चुका है। और जितना भी हो सके फिल्टर पाना का जितना भी कम नया नया पे तो आप ना के बराबर कीजिए, जितना हो सके अपने बल से इस फिल्टर को टाइट कीजिए। खोलते समय फिल्टर पाना का उपयोग करना पड़ता है और लगाते समय जितना हो सके अपने ताकत से ही उसको टाइट कीजिए ताकि ये नुकसान ना करे। और ये हमारे पैरल फिल्टर के लिए पाना लगा के हम लोग इसको खोल चुके हैं, जो 24 नंबर का पाना बैठता है। थोड़ा तकलीफ ज्यादा हो रहा है यहाँ पे, क्योंकि ये पतरा हम लोग खोले नहीं है, डायरेक्ट ऐसे ही हाथ से ऊपर से ही खोल रहे हैं, इसलिए थोड़ा तकलीफ होने के बाद हम लोग खोल चुके हैं। अरे हम लोग पुराना pilot filter रहा जो पूरा बुरी तरह से काला पड़ चुका है, ये नया वाला रहा और नया वाला ऐसा लगा रहे थे जो लग नहीं रहा था, क्योंकि इसका अंदर का जो रबड़ यानी ओरिंग जो रहता है वो ऐसा हिल डोल गया था इधर उधर। और ये हम लोग फिर से उसको सुधारने के बाद pilot filter को अपने जगह पे लगा चुके हैं। और इसको Hydraulic गिराने के बाद इस pilot filter का जो लोखंड का बना हुआ भाग है उसको देखने के बाद कपड़े से अच्छी तरह से साफ करने के बाद हम इसको अच्छी तरह से फिर से वहां पे हाथ से लगाने के बाद पाना के माध्यम से यानी कि 24 नंबर का पाने से इसको अच्छी तरह से टाइट कर रहे हैं। और ये हम लोग का लगभग ये होने ही वाला है, क्योंकि Hydraulic किट में जितना भी लगा हुआ था सिर्फ इसका ब्रीदर फिल्टर आया नहीं था। और ये जो इसका अंदर का जो निकला हुआ था यानी सिलिकॉन, ये जो कंपनी दे के भेजता है ताकि किसी तरह का जंग ना ले। ये बड़ा बड़ा लोखंड वाला वस्तु में हमेशा जिस तरह का वीडियो देखने के हमारा।
Dj Vikash.